हेलो बच्चों वेलकम टु दा बैस्ट ओन्नाइन एडुकेशन प्रेटफॉर्म फॉर मैकेनिकल ब्रांच आज कल जो चर्चा का विश्य बना हुआ है वो है आरर भी एलपी आरर भी एलपी आरर भी एलपी कंट्यूनी आपने हर जेगे यही सुन रखा होगा क्यों चर्चा म कि अगर हम बात करते हैं कि क्या रह सकता है हमारा सेफ स्कोर सीबीटी वन के लिए लेकिन सेफ स्कोर जानने से पहले हमें थोड़ी बहुत चीजें समझनी पड़ेंगी जो मैंने अभी आप लोग को बताया कि वेकंसी जो थी वो पहले कितनी थी 5696 लगभग साड़े 5000-6000 सम साइज हो चुकी है यानि दुबारा सी जो आपके पास वैकंसी दी है सरकार ने छप पर फाड़ के दी है लगभग 18799 उन्यस हजार के आसपास आप लोग समझ सकते हैं उसको ठीक है और टोटल फॉर्म्स जो भरे गए हैं यह सबसे इंपोर्टन्ट है मात्र कितने भरे में हैं वो कितने हैं 19 लाग के आसपास और जो भी आपकी वैकंसी है उसके लगभग 15 गुना बच्चे CBT-1 के लिए क्लियर करवाये जाएंगे यानि CBT-2 में अगर आप लोग को जाना है तो जो भी आपके वैकंसी है उसका 15 गुना बच्चे लिए जाएंगे जो लगभग लगभग 2,80,000 के आसपास बनता है यानि जो आपके 19 लाग है 19 लाग बच्चों में से 2,80,000 बच्चे सिर्फ क्वालिफाइ कराएंगे CBT-1 और पहुंचेंगे कहां पर CBT-2 में यानि अगर आप देखोगे 19 लाग और compare करोगे 2,80,000 एकदम से बहुत सारी क्या हो जाएगी देखो घबराना कभी भी नहीं है, forms हमेशा बहुत जादा भरे जाते हैं क्योंकि भीड बहुत जादा होती है, पढ़ने वाले बहुत कम होते हैं, ठीक है तो आप लोग ने यह नहीं देखना, form इतने जादे हैं तो हमारा कैसा selection होगा, भई आप लोग पढ़ाई अच्छे से कर दी है, selection आराम से होगा, वेकेंसी देखो, काम है का है, वेकेंसी, बढ़िया वेकेंसी है, बहुत अच्छे से आप लोग क्या कर सकते हो, पेपर दे के इसको क्लियर कर सकते हो, ठीक है, चलिए, वेकेंसी की बात कर लिए, बात करते हैं, स्लेबस की भई, अगर सेफ इस सब्जेक्ट हैं, जो आपको मैक्सिमम मार्क से दिला सकते हैं, मैट्स का सारा का सारा लिखा हुआ है, नंबर सिस्टम, बार्ड माद, डैसिमल, फ्रेक्शन, ल्स्या, मैसिया, फरेशो, परसंटेज, एंसुरेशन, टाम इन वर्क, टाम इन डिस्टेंस, वगेरा, वगेरा एलजेब्रा, जोमेट्री, टिग्नोमेट्री, अलिमेंट्री, स्टैक्स, देरके, स्क्वार रूट, देरका, एज कैल्कुलेशन, यानि पूरा का पूरा अर्थमेट्रिक एडवांस, उसने मिक्स करके दे दिया, रीजनिंग की बात करते हैं, जितने भी चैप्टर पढ़ सिंपल सा, यहाँ पर पूरा डिश्ट्रिबूशन कर रखा है, पूरा का पूरा चैप्टर बता रखे हैं कि इस चैप्टर से पूछे जाएंगे, लेकिन यहाँ पर बोला कि आप 10 तक के जो भी आपकी फिजिस, केमिस्ट्री और बाइलोजी थी, वो पढ़ लो, आपका से सब्सक्राइब करें अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पूर्टेंट पूर्टेंट तो यह था आपका स्लेबस, अच्छा बात करते हैं सेफिस कोर की, हमने वेकिंस के बारे में जान लेकि कितनी ज्यादा इंक्रीज हो चुकी है, कितने बच्चे लिए जाएंगे इंपॉर्टेंट पॉर्टेंट पॉर्टेंट पे जो है आपके पास सेफ स्कोर, CBT 1 की बात करेंगे, CBT 2 के लिए में आपका अगला शैसन लेकर आऊंगा, टोटल मार्क्स जो है वो कितने है, 75 है, अब इनका डिस्टिबूशन किस तरीके से हुआ है, मैट्स में लगभग कितनी जा सकती है, देखो पिछली बार जो वेकर जो आपकी मेरीट गई थी, अपकी बार जो मेरीट जाईगी उसमें आसमान, जमीन आशमान का अंतर हो सकता है, क्योंकि पिछली बार आपके पास जो फोर्म भरा गया था, बहुत ताइम पहले बढ़ा था, आपके बार तो 14 to 15 question इसमें करने पड़ेंगे सही, ठीक है, reasoning की बात करते हैं, तो थोड़ी सी easy होती है, तो यहाँ पर आप अपना target क्या ले सकते हैं, 20 से लेकर 22 marks तक ले सकते हैं, इतने तो आपको खीचने ही खीचने, अब यह नहीं कि आप बोलू कि सर ने बोला कि 14 से 15 बोला था, तो हम इ GKS की अगर हम बात करते हैं, मातर कितने number का है, 10 number का है, लेकिन आपको भी पता है GK कितना बड़ा है, है ना, पता नहीं क्या-क्या चीज इसमें पूछी जा सकते हैं, साथ-साथ current affairs भी आ सकते हैं, तो इसमें हम एक काम करते हैं, 5 to 6 question ले ले लेते हैं, कि इतने question तो लगभ देते हो, तो आराम से CBT1 क्या कर दोगे, क्लियर कर दोगे, बहुत easy way में क्लियर कर दोगे, अच्छा merit की अगर हम बात करें, कि लगभग कितनी कितनी जा सकते हैं, तो वो भी थोड़ा बहुत देख लेते हैं, अगर हम general की बात करते हैं, तो भई आपको अपना safe score रखना प पड़ेगा, इतसे उपर भी आपके पास merit जा सकती है, SCST के अगर हम बात करें, तो इसमें बहुत ज्यादा difference तो देखने को नहीं मिलेगा, तो यहां पर score आप अपना क्या कर सकते हो, 44 के आसपास रख सकते हो, इतना आपको लेकर ही चलना है, अब आप लोगों ने ये नही जो है, वो थोड़ी सी कम जादा जाती है, तो ये लगभग आपका safe score हो सकता है, लेकिन आपको जो आई करनी है, वो सिर्फ और सिर्फ कितने में करनी है, 75 आउटो 75 में, एक चीज का और ध्यान रखना कि ये सिर्फ qualifying nature का है, तो आप लोग ये ना हो, कि मेरे को मैट्स के 20 के में लग गए और लगा दिया, इसमें आधा टाइम, फिर आपने बोला कि reasoning के मेरे को 25 में से 25 करने और सारा का सारा टाइम इसी में लगा दिया, और कुछ question आपके गलत होगा, और merit साब वैसी बहार होगे, सबसे पहले आप लोग को average रहना है, यानि maths, reasoning, GS और science, यानि इस त अरीके से आप लोग उने पढ़ा है, जितने अच्छे से आप लोग उने पढ़ा होगा, उतने अच्छे से आप लोग paper दे सकते हो, और आराम से CBT1 आप लोग clear कर सकते हो, तो यहाँ पर हमने बात करी सबसे पहले की vacancy कितनी थी, कितनी increase हुई, और total forms कितने भरे गए थे, फिर हमने देखा कि क्या इसका syllabus है, है न, maths में क्या है, reasoning में क्या है, science में क्या हो सकता है, और GKGS में क्या हो सकता है, फिर यहाँ पर देखा, जो most important part था कि हमें अपना जो score है, वो safe करने के लिए कहां से कहां तक करना पड़ेगा, तो यह आपके पास maths, reasoning, GKGS और science के बार मे में बताया है, अब यह मत मुलना है, तो इतने में से इतने ही marks लाइंगे, आप लोग की जितनी strong चीजे होंगे, जितना strong आप लोग का subject होगा, उसी के हिसाब से आप लोग distribution भी कर सकते हो, ऊपर नीचे merit जा सकती है, डिपैंड करता है कि पेपर किस तरीके से आ रहा है, और आप लोग हम से जुड़ना चाते हैं, हमारे साथ मिलकर preparation करना चाते हैं, कि इतनी ज्यादा vacancy है, एक vacancy तो आपको लेनी ही पड़ेगी, तो लिमिटे टाइम में आप लोग ये course हमारा ले सकते हैं, जिसमें general science आपको मिलेगी, general awareness मिलेगी, reasoning मिलेगी, maths मिलेगी, सबसे खास बात इस course की ये है कि जितने भी आपको यहाँ पर subject दिख रहे हैं, सबके recorded lecture आपको देखने को मिलेगी, याईनि विदेन टाइम, टाइम के अंदर रहते रहते हैं, आपको अगर लगता है कि हमें percentage करना है, मेरे बाकी तो chapter ठीक ठाक है, तो सबसे पहला percentage उठा सकते हो, इसमें प्रेक्टिस बैच चलेगा, इसमें रीजनिंग का लाइप प्रेक्टिस बैच चलेगा, साइन्स का लाइप प्रेक्टिस बैच चलेगा, यानि सबसे पहले recorded form में जो आपको लेक्टिस मिल रहे हैं, उससे अपना आप लोग सलीबस कवर कीजिए, जो भी fundamental हैं, जो भी concept हैं, जो भी अपने basics हैं, वो सारे के सारे clear कीजिए, और जब ये सारी चीज़े clear हो जाती हैं, तभी तो मज़ा आता है practice का, तो practice भी बहुत अच्छे से हम लोग करेंगे, maths, reasoning, science और GKGS की, clear है, तो ये आज जो हमने safe score की बात करी वो CBT1 की बात करी है, ठीक है, अच्छ है, उसको download करना पड़ेगा, login register जैसी आप करोगे, तो आपको ये वाला course वहापर ब्लिंक हो जाएगा, click कीजेगा, ये coupon code आप लोग को लगाना पड़ेगा, अगर coupon code नहीं लगाओगे, तो 50% का off नहीं मिलेगा, 999 का जो course है, वो 999 का ही आपको मिलेगा, ALP 50 जैसी ये 500 का मिलेगा, clear है, तो चलिए बच्चो, सेम, CBT 1 की हमने बात करी, अगला session में लेकर आऊँगा, वहाँ पर हम बात करेंगे, CBT 2 में हम अपना safe score कितना ले सकते हैं, okay, thank you, तब तक आप लोग अपनी practice कीजिए, अपनी preparation start कीजिए, syllabus cover कीजिए, तभी मज आएगा paper देने म क्राश का मेंlo y libड देने में आपको, सेम, मेंगा की अपनाे म करेंगे, तब दे माथएने माथ जाणी से सकते हैं, बागे, तब तो आपके बात की हमेंस, ऐसे मुझा का मना आपक्तवा से लेगात हैं, टिए, तब तब बात आएगा से मुझां हैं, तो आपके हमेगार से